पुदीना, गर्मियों का एक ख़ास हर्बल पौधा। हम में से हर कोई इसको लगाना चाहते हैं, भले ही बहुत ज़्यादा हमारे पास पेड़ पौधे ना हो तो भी हम कोशिश करते हैं कि इस पुदीने को ज़रूर लगाएँ अपने गार्डन में। हरा धनिया हो गया, पुदीना हो गया, कुछ ऐसे पौधे होते हैं जिनको लगाने में हमें एक भी मशक्क़त करनी नहीं पड़ती। नमस्कार, Wasty Besty पर आप सभी का ढेर सारा स्वागत इस खुशबूदार पुदीने के साथ। तो अगर आपने अभी तक पुदीना नहीं लगाया है तो अभी लगाने का बिल्कुल सही मौसम, जल्दी से लगा डालिए, जिससे कि गर्मियों में इस ताज़े ताज़े पुदीने का आप भी आनंद उठा सकें और इसके ढेर सारे फ़ायदे उठा सकें। हालांकि ये पुदीने के ऊपर मेरा पहला वीडियो नहीं है, सब कुछ डिटेल्ड में बताया हुआ है, कैसे लगाना है, इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं, पानी में कैसे लगाएं, मिट्टी में कैसे लगाएं, सब कुछ बताया हुआ है। पर फिर भी अभी भी कुछ मेरे भाई बहनों की शिकायत आ रही कि पुदीना नहीं लग रहा है। हालांकि इसकी छोटी से छोटी डंठल भी आप तोड़ के लगा देंगे तो बहुत आसानी से लग जाता है। ये देखिए मेरे पिछले साल की बास्केट, और अभी जैसे जैसे मौसम में बदला हुआ इस बास्केट ने धीरे धीरे भरना शुरू किया। इसके अंदर देखिए बहुत सारी नन्ही नन्ही सी पत्तियां आपको नज़र आ रही होंगी, है ना। कुछ दिन बाद ये पूरी बास्केट भर जाएगी। तो सबसे पहली बात जो आपके लिए जाननी ज़रूरी कि इस पुदीने की मिट्टी को आप सूखने नहीं देंगे, इसकी मिट्टी को हमेशा नम रखेंगे। जैसे कि मैंने आपको अभी मिट्टी दिखाई, मिट्टी में नमी हमेशा होनी चाहिए। अब इसकी छोटी-छोटी कटिंग्स जब आप लगाएंगे तो बहुत आसानी से कटिंग्स चलेंगे भी और इतना पुदीना हो जाएगा जितना आपने सोचा भी नहीं था। कई सारी बास्केट्स में आप लगा सकते हैं। आप अपने घर से अपने पड़ोसियों को जब ताज़ा ताज़ा पुदीना तोड़ के देंगे ना, फिर उस समय की खुशी आपकी अलग होगी। पर उसके पहले आपको ढेर सारा उगाना भी तो होगा ना। तो अभी देखिए दिखाती हूँ, कुछ एक तो कटिंग्स मैंने कुछ दिन पहले ही लगा दी थी, अभी आपको फिर से दिखाती हूँ कि इनकी कटिंग्स को कैसे लगाते हैं। अब जैसे अगर आपके पास भी इस तरह का पुदीना फैला हुआ है तो बस इसी से आप कुछ उस तरह की कटिंग्स को चुनिए जो थोड़ी सी हार्ड हो, जो थोड़ी सी पुरानी हो, है ना। बहुत ज़्यादा नाजुक स्टेम्स आप नहीं काटेंगे, जो थोड़ी सी मजबूत मजबूत आपको दिखेंगी, मोटी मोटी, वो जब काटेंगे तो हंड्रेड परसेंट आपकी कटिंग चलेगी। अब अभी कुछ दिन पहले मेरी अंबिका बहन ने कहा था कि सब कुछ तो लग जाता है पर पुदीना नहीं लगता है, तो आज उनके लिए एक और कोशिश। देखिए कुछ कटिंग्स मैंने काटी, दो कटिंग्स आपके सामने सीजर से मैंने काटी। अब ये कटिंग्स हंड्रेड परसेंट लगेंगी। पर जैसा कि अभी कुछ दिन पहले मेरी अंबिका बहन ने कहा कि बाज़ार से लाते हैं पुदीना नहीं लगता है, तो यहाँ पर एक बहुत बड़ा, सबसे बड़ा कारण जो होता है कटिंग्स ना लगने का, कि जब आपने वो पुदीना लिया तो वो आपका पुदीना कई दिन पुराना हो सकता है। अब जैसे हमारी बॉडी में सेल्स होते हैं, टिश्यूज होते हैं, उसी तरह से इन पेड़ पौधों में भी तो होते हैं। आपने जब ये कटिंग ताज़ी ताज़ी काटी और इसमें जो सेल्स थे वो मरने के पहले ही किसी और जगह पे लगा दिया, तो आपका हंड्रेड परसेंट ये कटिंग लग, लगेगी। पर यही जब हम मार्केट से ख़रीदते हैं, हमें पता नहीं होता पुदीना कितने दिन पुराना है, तो उसके जो सेल्स मर चुके होते हैं, उसकी कोशिकाएं मर चुकी होती हैं, तो उनमें बहुत ज़्यादा गारंटी नहीं होती कि आपकी कौन सी कटिंग लगेगी कौन सी नहीं लगेगी। अगर आपका पुदीना ताज़ा है तो उसके चांसेस लगने के बहुत बेहतरीन हो जाती हैं। और जब ख़ास तौर पे आप अपने ही पौधे से कटिंग काट के लगा रहे हैं तब तो आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। तो मेरे इस पुदीने की खुशबू आपको कैसी लगी बताइएगा। कैसे बताना है, वीडियो को लाइक करके बताना है और चैनल की घंटी बजानी है। सिंपल। जल्दी मिलूंगी किसी अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।